अंधेरा, नमी और गर्मी, ऐसे हालात में कॉकरोच खूब फलते फूलते हैं। इस जगह पर ही एक अरब कॉकरोच रहते हैं। उन्हें रसोई से निकला कचरा खिलाया जाता है। चीन के शानडोंग प्रांत में कॉकरोच की ब्रीडिंग कचरा बीनने वाली कंपनियों के लिए मुनाफे का कारोबार है।
我们整个养殖基地是一种 呃仿生仿美洲大 蠊生存的环境，它喜欢 是多 缝隙 的场所，呃，喜 欢在 夹 缝中求生存，呃，我们就 做了这个叫芯片，我们叫芯片，美 洲大蠊就是生 活的房间，它就生活 在这样多缝隙的场所里面。
हमने यहाँ पर अमरीकी कॉकरोचों के रहने जैसी परिस्थितियों को कॉपी करने की कोशिश की है। वे खाली जगहों पर रहना पसंद करते हैं, इसलिए हमने ये ढांचा बनाया है। हम इन्हें चिप कहते हैं। इन गैप्स में कॉकरोच खूब रहते हैं। यहाँ कॉकरोचों से दवाएं भी बनाई जाती हैं। इसके लिए कॉकरोचों को पकड़कर पहले क्रश किया जाता है और फिर एक पेस्ट जैसा बना लिया जाता है। इस पेस्ट की एक बोतल तीन सौ रुपये से भी ज़्यादा में बिकती है। गुड डॉक्टर नाम की कंपनी 40 अस्पतालों को ऐसी दवा बेचती है। खासकर पेट से जुड़ी समस्याओं में कॉकरोच से बनी दवा काम आती है। चीन में कॉकरोच ब्रीडिंग के ऐसे फार्म तेजी से फैल रहे हैं, जैसे कि यहाँ सिचुआन प्रांत में। ली बिंकाई पहले सेल फोन बेचते थे और अच्छा कारोबार चलता था, लेकिन फिर वो कॉकरोच के कारोबार में आ गए।
这些觉得奇怪，然后有 些觉得你你生 意做得好好的，你何 必要搞这个东西啊？
लोगों को तो बहुत अजीब लगता है कि मैं इस तरह का कारोबार करता हूँ।
但是我 觉得，呃，就是 我先说的，嗯，很有意义，能够 给社会带来贡献，呃，对 经济价值来说 也比较好。
वो कहते हैं कि तुमने वो बिजनेस क्यों छोड़ दिया, अच्छा तो चल रहा था, क्यों इस काम में आ गए? मुझे लगता है कि इसमें ज़्यादा फ़ायदा है और इससे समाज का भी भला होगा।
如果说 我的村民能够 跟着我的 脚步走，那么 也 会带 动我 们村上的很多村民 共同致富，这就是我的目的。
मैं तो गांव के और बाकी लोगों से भी कहता हूं कि मेरे पदचिन्हों पर चलेंगे तो बहुत फ़ायदा कमाएंगे। और इस बीच तो ली को इनका जायका भी पसंद आने लगा है। हालांकि उनके परिवार को कॉकरोच खाना इतना पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी चीन में कॉकरोच का कारोबार तो खूब फल फूल रहा है।
उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करिए और कमेंट भी करिए। और हाँ, DW Hindi को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आपको हमारे वीडियो मिले सबसे पहले। तो तुरंत दबाइए इस बटन को।